बांगलादेश की इनिंग्स खत्म हो चुकी है 50 ओवर में बांगलादेश ने 265 रन बनाए है और 266 रन का जो टीम इंडिया को टार्गेट मिला है आज का मैच जीतने के लिए इंडिया ओलरेडी कॉलिफाई कर चुकी है बांगलादेश ओलरेडी ढाका जाने के लिए ट्रण बनाए 8 विकेट के नुकसान पर बोलर्स की अगर बात करें तो शारदुल ठाकुर को तीन विकेट मिले शमी को दो विकेट मिले और अक्षर और जडेजा को एک-एक है विके अलावा अक्षर जडेजा और प्रसिद कृष्णा को भी एक-एक विकेट मिला है शार्दुल ठाकुर दस ओवर 65 रन देकर तीन विकेट और बांगलादेश ने अपनी पारी में 200 25 रन बनाए है आकाश भाई 265 जिस तरीके की पिच है हमें पता है कि अभी थोड़ा सा पिच का मिजाज बदल जाएगा जैसी अंडर लाइट साएगी कैसा स्कोर फाइटिंग स्कोर है या फिर थोड़ा सा अंडर पार है देखे थोड़ा सा अंडर पार तो है अगर आप बां 28 all out तो नहीं होगा ना बस इतना है तो परोजा नहीं होगा तो वहां तक तो नहीं जाएंगे पर क्योंकि चार स्पिनर्स हैं फास बोलर में भी आपको तसकीन जो है वो अच्छी पेस पे डालते हुए नजर आएंगे एक निया गेंदबाद खेल रहा है जिनको हमने बंगलादेश प्रेमेर लीग में देखा था मेरे ख्याल से वो तसकीन की जगा ही खेल रहे हैं वो उनकी बहुल अच झाल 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 झाल